प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं आपके साथ आज का खेल जिसका नाम है 10 का दम। आज लेते हैं आपके ट्वेल्थ का वो चैप्टर Electrostatics, जो कि बड़ा चैप्टर है, उसको हम दो पार्ट में लेंगे और हम देखें तो लगातार 21, 22, 23 जब से सेक्शन ए सेक्शन बी का पैटर्न बना है, इससे क्वेश्चन कितने आते हैं। हम दो पार्ट में लेंगे तो पार्ट वन पार्ट टू मिलाकर कुल कितने क्वेश्चन आएंगे? 21 में 4, 22 में 3, 23 में 3। कर लीजिए इस बार मार्क, 4 क्वेश्चन आपका इंतजार कर रहे हैं। अभी पार्ट वन ले रहे हैं। पार्ट वन में हम ले रहे हैं हमारा सबसे पहले कूलम्बियन फोर्स, उसके बाद लाइन ऑफ फोर्स फील्ड का pattern, electric field intensity, electric field due to certain special charge distribution, charge ring, charge arc, linear charge, और उसके बाद फ्लक्स को बताने वाला, कैलकुलेट करने वाला, जहां क्लोज सरफेस हो जाए, गॉस थ्योरम और गॉस थ्योरम एप्लीकेशन, इसको मिला के अपन करेंगे पार्ट वन। ठीक है, हल्का सा आपने पढ़ रखा है, लेकिन अब आपके NEET के हिसाब से आपको पूरे रजिस्टर को पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ पे अपने बता रहा हूँ शॉर्ट नोट, जिससे मैं कोई सा भी क्वेश्चन वो 24 में कि 25 में कभी भी आए आराम से आप कर सकते हो, मेरे साथ आप भी कर सकते हो। इसलिए बस जरा देखना, हल्का सा एक फास्ट रिकेप करते हो, जो मेरा एक मोरल पार्ट है करा। देखिए, <clears throat> charge, properties of charge, conservation of charge, quantization of charge, जो हमारे लिए खास आपको मालूम है, charge कभी भी स्पीड के साथ चेंज नहीं होता, इसलिए इनवेरिएंट, जबकि मास चेंज होता है स्पीड के साथ। Is equal to M C square में आप जानते हो, आइंस्टीन की इक्वेशन जानते हो कि एक डायनेमिक मास होता है, एक रेस्ट मास, उसमें एम जीरो और डायनेमिक मास एम होता है। Coulomb's law, vector form important, Q one Q two, अगर बोले टू पर वन के कारण तो ये आर बन जाएगा R two minus R one, और उसके हिसाब से उसका यूनिट वेक्टर बना लेंगे। इसका मतलब ये आपका इनिशियल और ये आपका फाइनल, तो आप आराम से जब भी वेक्टर बनाना चाहो फाइनल माइनस इनिशियल से बना सकते हो। देखेंगे क्वेश्चन आएगा तब। Vector form important. Electric field, point charge मालूम है, रिंग सेंटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, एक्सिस पे के क्यू एक्स अपॉन मालूम, अगर एक्सिस हम एक्स लेके चल रहे हैं पावर थ्री बाई टू। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज, अगर एक्स की वैल्यू आर से काफी कम कर दें तो ये बन जाता है E is proportional to X, और जहां पे बन जाए E is proportional to X, मान के चलो यहाँ पे आ सकता है क्वेश्चन एस एच एम का। कैसे? ई है, charge रख दो ऐसा जो कि अट्रैक्शन नेचर का फोर्स महसूस करे, सेंटर पे आपका इलेक्ट्रॉन रख दिया, फोर्स शुरू में कितना था जीरो, हल्का सा एक्सिस पे डिस्प्लेस किया, रिंग पे charge पॉजिटिव है, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव है, वापस से खींचेगा, इसका डिस्प्लेसमेंट के ऑपोजिट फोर्स लगेगा। हो सकता है फोर्स रिलेशन में आ जाए F is proportional to minus X, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट सेंटर से दूर है लेकिन फोर्स वहां पर टुवर्ड सेंटर है, तो यानी दोनों ऑपोजिट हैं, और जहां आ जाएगा F is proportional to minus X, यानी कि इंडिकेट करेगा एस एच एम। और वहां पर एस एच एम में क्या होता है हमको मालूम है, नॉर्मली एक्सट्रीम पोजीशन से मीन पोजीशन का टाइम कितना, टी बाई फोर, कुछ भी क्वेश्चन हो सकता है। अभी अपन हल्का सा फ्रेमिंग समझ रहे हैं ताकि कोई भी क्वेश्चन आ जाए, अगर आपने नहीं करा हो तो भी आपका आउट ऑफ अप्रोच ना हो।
Is proportional to one पर x square, no doubt higher distance पर पॉइंट charge पे बिहेव करेगी वो charge रिंग। एक आर के हिसाब से यहाँ पर अगर वही बात अपन बोले, एंगल यहाँ पे थीटा हमेशा रेडियन में, रेडियस को ध्यान रखना, ब्रैकेट का ध्यान रखना। अभी आपका फॉर्मूला स्टैंडर्ड है, इसको चेक भी कर सकते हो। अगर मैं इसको पूरा कर दूं सर्कुलर तो two pi upon two pi sine pi zero, centre पे इलेक्ट्रिक क्या हो जाएगा जीरो, और मालूम है चार्जिंग के सेंटर पे इलेक्ट्रिक क्या होता है, जीरो होता है। किसी आर के हिसाब से जब भी देखो एंगल जो दिया जाए उसको रेडियन में कन्वर्ट करो, ध्यान से उसका रेडियस देखो, और लैम्डा क्या है इसकी linear charge density. Electric field lines खास प्रॉपर्टीज आपको मालूम है, इसमें दो तीन इंपॉर्टेंट है, मालूम है स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव नेगेटिव, लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट केवर <clears throat> can never be close loop, जो कि नेचर कैसा कंजर्वेटिव नेचर। इलेक्ट्रिक जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे फील्ड, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक नेचर का है, फोर्स इलेक्ट्रोस्टैटिक नेचर का है, इसलिए हमेशा कंजर्वेटिव, तो कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाती हैं। नेवर क्रॉस ईच अदर, और सरफेस अगर कंडक्टर नेचर की हो तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो और सरफेस पे इलेक्ट्रिक फील्ड हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर। ये प्रॉपर्टी दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इनको यूज करेंगे, आप देखना कोई क्वेश्चन आपका नहीं हो रहा होगा तो ये थॉट से खटाक से हो जाएगा, वो थॉट कहलाएगा इंपल्सिव थॉट। और जहां पर भी charge है तो उसके लिए फील्ड लाइंस कितनी होगी, तो अगर आपको दो charge दे दें, एक पॉजिटिव नेगेटिव, मालूम पड़ जाए कहाँ से स्टार्ट हो रही है वो पॉजिटिव, कहाँ से एंड हो रही है वो नेगेटिव, लेकिन जिसके लिए फील्ड लाइन ज़्यादा है उसका charge भी क्या होगा ज़्यादा। तो किसी भी charge से एसोसिएट कह दिए field lines directly proportional to charge या वाइस वर्सा। ये आपका अगला इलेक्ट्रिक फ्लक्स ओपन सरफेस के लिए, क्लोज सरफेस के लिए, और क्लोज सरफेस के लिए बताने वाला सबसे अच्छा गॉस थ्योरम। यहाँ जब भी क्वेश्चन होता है, आप जब इसमें फ्लक्स निकालना चाहते हो तो आप देखते हो क्यू एनक्लोज कितना है। बस पहला स्टेप डायग्राम का क्वेश्चन हो, लैंग्वेज में लिखा हुआ क्वेश्चन हो, क्यू एनक्लोज देख लो अपॉन एप्सिलॉन जीरो। लेकिन यहाँ जो इलेक्ट्रिक फील्ड है ये ध्यान रखना, ये थोड़ा स्टार मान करना, ये जितने भी आपके लिए सरफेस के अंदर हो कि बाहर हो उन सब का resultant vector electric field E one plus E two plus E three plus E four plus E five. मान लो एनक्लोज के अंदर charge है तीन, वन टू थ्री, तो यहां तो हो गया Q one plus Q two plus Q three, और एक charge बाहर भी है सरफेस के, तो यहां होगा E one plus E two plus E three plus E four. ये ध्यान रखना। गॉस थ्योरम एप्लीकेशन जो अपने लिए ग्राफ के हिसाब से इंपॉर्टेंट, कंडक्टिंग स्फेरिकल शेल, अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो, बाहर proportional to one upon R square, point charge की तरह। सरफेस पे हम जब चाहें इसको निकाल सकते हैं। अगर हम इसको नॉर्मली बोलें तो के Q upon R square, और अगर सरफेस charge डेंसिटी में कन्वर्ट करें तो sigma upon epsilon zero. Non conducting uniformly charge sphere, केवल बोलो यूनिफॉर्मली charge स्फीयर तो भी इसको मानेंगे नॉन कंडक्टिंग, जब तक कि उसको कंडक्टिंग नहीं बोला जाए। और वैसे आपको पूरा बोल रहे हैं, इसका charge पूरे वॉल्यूम में होता है डिस्ट्रीब्यूटेड, तो यहाँ पे आती है volumetric charge density inside electric field linear form में वेरी करता है, डिस्टेंस हमेशा सेंटर से मेजर करते हैं। कई बार क्वेश्चन आपको देंगे जहां मुझ के डिस्टेंस को सरफेस से दिखाएंगे, जब सरफेस दिखाएं तो उसमें आर जोड़ के उसको सेंटर पे ले जाएं।
ये ध्यान रखना है, थोड़ा सा सिली मिस्टेक हो जाती है यहाँ पर। तो यहाँ भी प्रोपोर्शनल टू डायरेक्टली आर, क्योंकि K Q capital R cube ये सब कांस्टेंट है। यहाँ रो कांस्टेंट हो गया थ्री एप्सिलॉन जीरो, क्योंकि आपने कन्वर्ट कर दिया इसको। तो बस सीधी सी बात है, यहाँ भी प्रोपोर्शनल टू स्मॉल आर। फिर वही बात आ जाएगी जैसे रिंग की बात थी, जहाँ पे भी आ जाए इज प्रोपोर्शनल टू आर, ध्यान रखना पूरे आपके जितने भी जगह कोई फोर्स फील्ड हो, कोई भी फोर्स हो, फील्ड से फोर्स की बात करें, अगर फील्ड का nature proportional to directly R है और वहां पे अगर F is proportional to minus X आ सकता है, F is proportional to minus R आ सकता है, इसका मतलब क्वेश्चन एसएचएम में जाएगा। और एसएचएम के फंडामेंटल कोई भी चीज आपसे पूछ सकते हैं, टाइम पीरियड क्या होगा, या उसको एक्सट्रीम से मीन पोजीशन का टाइम कितना लगेगा, या जितना डिस्प्लेस के उसको वापस वहीं आने पे टाइम कितना लगेगा, बात वही कहलाएगी एक्सट्रीम टू मीन पोजीशन। तो अपन निकाल सकते हैं। <clears throat> अगर वो टी निकल गया तो टी बाई फोर हो जाएगा। आउट यहाँ पे वही कि बाहर proportional to one one square. इसका मतलब अगर बाहर के पॉइंट पर हो तो ग्राफ देख के बता सकते हो, आप ये नहीं कह सकते कि उसका नेचर नॉन कंडक्टिंग है कि कंडक्टिंग है, क्योंकि बाहर हमेशा एक जैसा नेचर चलता है पॉइंट charge की तरह। सीधी सी बात है, दूर से हर स्क्वायर क्या नजर आएगा, पॉइंट नजर आएगा। Wire of infinite length two K lambda upon R, infinite sheet sigma upon two epsilon zero. और जब कोई कंडक्टिंग प्लेट आ जाती है तो सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो बन जाता है, और दो कंडक्टिंग प्लेट को पैरेलल रख दें तो फिर वहां कंसेप्ट आता है पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, वो आगे की बात। ये सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चन, यहां से आपके एजर्शन रीजन क्वेश्चन भी अच्छे बन सकते हैं। कैविटी इनसाइड कंडक्टर, मस्ती से एक बात सुनना बच्चों, दो रीजन हो गए, ये पूरा सॉलिड के हिसाब से मसाला था, हमने कैविटी बना दी, तो ये कंडक्टिंग नेचर है, मेटल है मतलब, और मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक हमेशा जीरो, एक तो ये बात। दूसरा रीजन हो गया अंदर इनसाइड, हो गया आउटसाइड। यहां कुछ भी करो यहां फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि शील्डिंग है, यहां कुछ भी करो यहां फर्क नहीं पड़ेगा, सीधा तरीका हो गया। यहां कुछ भी चेंज कर लो आप, यहां बाहर फील्ड पे फर्क नहीं पड़ेगा, या कुछ भी बाहर फील्ड लगा दो यहां फर्क नहीं पड़ेगा। यहां आप लगातार कोई charge देते चले जाओ तो भी यहां फर्क नहीं पड़ेगा, या कोई बाहर charge लगाते चले जाओ यहां फर्क नहीं पड़ेगा, या कुछ भी करते चलो अगर यहाँ charge रख दे उस पर फोर्स पे फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब इस पे फर्क इसके अंदर से पड़ेगा, इस पे फर्क इसके बाहर से पड़ेगा। यूं कह सकते हैं दो चीजें हैं, एक तो आउटर सरफेस और एक बाहर के charge. यहाँ पे दो चीजें हैं, एक इनर सरफेस charge और अंदर का charge. फिर हम कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हैं। मान लो यहाँ पे आपको दे दिया कि हम यहाँ कुछ भी चेंज करते हैं तो यहाँ पे charge का डिस्ट्रीब्यूशन डिस्टर्ब होगा, वो ऐसे रीडिस्ट्रीब्यूट होगा कि इसके कारण और इसके कारण कुल मिला के यहाँ पे फील्ड क्या हो जाए जीरो, क्योंकि मेटल के अंदर इलेक्ट्रिक जीरो। अगर मैं यहाँ पे कुछ भी चेंज कर दूं तो अंदर और ये इनर सरफेस, इन दोनों के कारण कुल मिला के इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होना चाहिए। तो अगर अंदर कुछ भी करता हूं तो इनर सरफेस पे charge ऐसे रिडिस्ट्रीब्यूट होगा, ऐसे वापस से पुनः वितरित होगा कि कुल मिलाकर इन दोनों का इसके रीडिस्ट्रीब्यूशन के बाद और इसका ये charge यहाँ पे नेट इलेक्ट्रिक क्या दे दे, जीरो दे दे। इसे लिखा है अगर Q जीरो है, सीधी सी बात है, कुछ भी यहां करो अंदर यहां कोई charge ही नहीं तो फील्ड कितना होगा, जीरो।
और अगर क्यू नॉट जीरो है तो अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। तो ये हल्का सा अपन एक रिकैप किया है। अब आप देखना इनसे हम Part-1 जिसमें हम यहां तक बात कर रहे हैं, कैसे क्वेश्चन आराम से फटाफट करते हैं। ठीक है बच्चों, तैयार हैं? चलें साथ साथ, थोड़ा फास्ट कर रहे हैं, आपको पूरे नोट्स को पढ़ने की जरूरत नहीं। ये अगर चीज आपके पास है तो हम Electrostatics के कूलम्बियन फोर्स से लेके हम एक तरह से गॉस थ्योरम एप्लीकेशन तक कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हैं। अभी आपके सामने आ रहे हैं, देखते हैं Part-1 से क्वेश्चन कैसे कैसे हैं। Four charges are placed at the circumference of the dial of clock as shown figure. जैसे बोला फिगर आ गए यहाँ पर, plus Q minus Q plus Q minus Q Q zero. अगर इस पे फोर्स पूछेंगे तो प्रोडक्ट ऑफ charge हर जगह, आप केवल न्यूमेरिकल देखो, Q Q zero Q Q zero Q Q zero Q Q zero. अब देख जाएंगे यहाँ पे रिपल्शन है, यहाँ अट्रैक्शन है, लेकिन F is proportional to Q one Q two, product of charge हर जगह सेम हो गया। अब आते डिस्टेंस सब जगह सेम हो गया, तो charge मैग्नीट्यूड क्या हो गया, सेम हो गया। अब पूछा क्या आपसे, the clock is only hour hand, ठीक है, the resultant force on a positive charge Q zero place at the centre. जो आपने अभी सोचा था, हल्का सा चर्चा करी थी, वो इसने पूछ लिया कि सेंटर पे जो है उस पर डायरेक्शन क्या होगी और टाइम क्या बताया जाएगा, points in direction which shows the time as. चलिए इस पर <clears throat> रिपल्शन अवे, अट्रैक्शन इधर, यानी कुल मिला के नेट फोर्स ऐसे डाउनवर्ड। इस पर plus Q plus Q away repulsion, minus Q attraction, यानी इन दोनों का इधर डाउन, इन दोनों का इधर लेफ्ट, दोनों वैल्यू न्यूमेरिकल बराबर, यानी बिल्कुल बीच में, और बीच का मतलब 6 और 9 के बीच का आधा क्या होता है, यूं बोल दो एक तरह से आधा क्या हो गया, 9 6 15 बटा 2, यानी कि 7.5। टाइम देख रहा होगा 7.5 बज रहे हैं, यहां तो कुछ चलाना ही नहीं पड़ा, सीधे बस आंसर टिक करना पड़ा, 7.5। नेक्स्ट, two small identical conducting sphere, दो ठीक है charge आइडेंटिकल है, एक पे charge प्लस एक पे माइनस दिख रहा है, अट्रैक्शन होगा no doubt this force of F. Again यहाँ वैल्यू से मतलब है, कोई माइनस साइन नहीं बोला है। If they are kept in contact, अब इन्हें कॉन्टैक्ट कर दिया, कुल charge कितना हो गया माइनस एटी, सिमिलर है आधा हो गया माइनस फोर्टी माइनस फोर्टी। तो एक केस में शुरू में चल रहा था टेन माइनस नाइन्टी और सेकंड केस में minus forty minus forty, minus forty minus forty. F is proportional to के हिसाब से सेकंड केस में F is proportional to F dash लिख देते हैं forty into forty. First case में एफ इज प्रोपोर्शनल टू, मुझे केवल साइन से मतलब नहीं है, केवल वैल्यू से मतलब है। अब एफ डैश अपॉन एफ, बिंदिया बिंदिया गई सोलह बटा नौ, एफ डैश बराबर sixteen by nine F, force पहले का सिक्सटीन बाई एफ नाइन हो जाएगा। मतलब प्रोडक्ट ऑफ charge डायरेक्टली कर सकते हो यहाँ से फटाफट, मुंह जबानी। इन दोनों को आपने बोला शुरू में टेन इंटू नाइन्टी यानी कि नौ सौ चल रहा है, बाद में मिला दिया, कुल मिला के माइनस एट्टी, आधा आधा हो गया चालीस चालीस, चालीस इंटू चालीस सोलह सौ, ऊपर सोलह सौ नीचे नौ सौ, बिंदिया गई सोलह बटा नौ, फोर्स पहले का सोलह बटा नौ गुना हो जाएगा। नेक्स्ट, A charged particles kept in equilibrium in electric field between the plates in the Millikan oil drop experiment. याद आ गया आपको? वहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड वर्टिकल लगता है, एमजी भी वर्टिकल होता है, लेकिन बैलेंस इसका मतलब शुरू में जो भी है यहाँ पर कह दीजिए एमजी को बैलेंस कर रहा है कौन, क्यूई। डायरेक्शन को रिवर्स कर दिया, जैसे रिवर्स कर देंगे क्यूई नीचे लग जाएगा, तो एमजी प्लस क्यूई दोनों मिलकर डाउनलोड हो गए, is equal to second law M A. A बराबर क्यूई का रख दो एम जी, एम ए बराबर टू एम जी, यानी ए बराबर टू जी। ठीक है जी, स्टैंडर्ड क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आ चुका है, कई बार सदाबहार क्वेश्चन भी कह सकते हैं। Next, the relative permittivity of the dielectric slab. आप देख रहे हो यहाँ वैक्यूम है, यहाँ पे ये है, और ये आपका सदाबहार तरीका है। मैं इसको ऐसे लिख रहा हूँ, x is equal to X zero upon epsilon R. अब x क्या क्या हो सकता है, फोर्स हो सकता है, इलेक्ट्रिक फील्ड हो सकता है, फ्लक्स हो सकता है, आगे जाके बोलो पोटेंशियल हो सकता है, आगे जाके बोलो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी हो सकती है। मेरे इस क्वेश्चन के हिसाब से फ्लक्स की बात चल रही है, epsilon R is equal to कह दीजिए X zero upon X. X zero मतलब यहाँ पर कितनी, एक दो तीन चार पाँच, और मीडियम में कितनी, एक दो तीन, इसका मतलब डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या हो गया, फाइव बाई थ्री। आप फॉर्मूला याद रखते हो तो ऐसे लिख सकते हो, phi zero upon phi M is equal to epsilon R. कितनी यहाँ पे लाइन ऑफ फोर्स है, पाँच, यहाँ पे कितनी है स्लैब में, तीन, तो डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट क्या हो गया, पाँच बटा तीन, है ना। Tiny question, plain question, easy question. Q one, Q two, Q three, Q four point charge located the point shown in the figure. आगे फिगर, ठीक है साहब, ये charge तीन तो अंदर एक बाहर है, जो बात मैंने अभी बोली वो आ गया। If S is a spherical Gaussian surface radius R, ठीक है, which of the following is true according to the Gauss law. वही बात आ गई, जब हम इसके राइट हैंड साइड पर जाएँगे तो एनक्लोज charge क्या होगा सरफेस में, वन टू थ्री फोर नहीं है, तो Q one plus Q two plus Q three, इसका मतलब मेरा ऑप्शन ये फेल हो गया, टू आता ही नहीं तो ये फेल हो गया। अब हमारा आंसर या तो ये फिर या ये, जरा देखें, आ जाओ लेफ्ट हैंड साइड पर। लेफ्ट हैंड साइड हमको मालूम है सब charge का आएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, ई वन भी आएगा, ई टू भी आएगा, ई थ्री भी आएगा, ई फोर भी आएगा, तो E one plus E two plus E three plus E four सब होने चाहिए। इसका मतलब ये फेल हो गया। अब मेरा रह गया कौन सा आंसर जिसमें फोर तक आ रहा है, यानी कि मैं कह सकता हूँ मेरा आंसर ये फेल, ये फेल, क्योंकि यहाँ पे ई फोर भी आना चाहिए, एनक्लोज charge में चार हो तो ये फेल हो गया, चारों क्यों आ गया, क्यू फोर आएगा ही नहीं, ये फेल हो गया, तो मेरा आंसर ये हो गया। वापस से क्रॉस चेक कर लिया, कई बार जल्दबाजी में हो सकता है कि आंसर एक भी नहीं होता तो नन होता, बस इतनी सी बात है। इधर इलेक्ट्रिक फील्ड में जितने भी अंदर बाहर सब charge का इलेक्ट्रिक फील्ड आएगा, तो यहाँ पे ई फोर नहीं आ रहा, इसलिए ये गलत, टू एप्सिलॉन तो गलत। इधर अपन देख रहे हैं ई फोर आ रहा है, यहाँ पे ये नहीं आ रहा, इसका मतलब सही है। तो अपन कैसे भी चेक कर लें, कुल मिलाकर मैंने वापस से हल्का सा रिकॉल कर दिया है। हमेशा आपका क्यू एनक्लोज जो होता है वो तो दिख जाता है। ई का ध्यान रखना, ई जो है जितने भी charge है सबका नेट वेक्टर सम इलेक्ट्रिक फील्ड का। पेशेंस के लिए important question, if E dot D S over a surface zero, इसका मतलब जैसे ही मैंने बोला आप समझ गए ये चीज क्या कहलाती है, किसी भी क्लोज सरफेस के लिए फ्लक्स। इसका मतलब ये चीज जीरो दे रखी है तभी जीरो होगी, जितनी लाइन ऑफ फोर्स एंटर करे उतनी निकल जाए। जैसे मान लो ये सरफेस है कोई सी सिलेंड्रिकल, एंटर कर रही जितनी तीन निकल गई तीन, incoming is equal to outgoing, दोनों बराबर, नेट फ्लक्स क्या होगा जीरो। तो क्या ऑप्शन कह रहे हैं, मैग्नीट्यूड ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, ऐसा कोई मतलब नहीं हुआ। ऑल द charge मच, तो ऑप्शन बना रहे हैं इनको, the electric inside surface necessary uniform, ऐसा कुछ नहीं है कि यूनिफॉर्म हो क्योंकि बिना उसके भी हो सकता है। The number of flux line entering the surface must be equal to number of flux line, कुल मिलाकर phi in equal to phi out होना चाहिए, क्योंकि यहाँ ये वर्ड मे बी यूनिफॉर्म तो चल जाता, लेकिन नेसेसरी यूनिफॉर्म ये गलत हो गया। नेक्स्ट, ये distribution electric field lines due to charge A B shown in figure. A से निकल रही है पॉजिटिव हो गया, बी पे आ रही है नेगेटिव हो गया। पहला तो ये हो गया। Which of the following statements correct, ठीक है साहब, यहाँ से निकलने वाली कितनी है, ज़्यादा है, यहाँ पे आने वाली कम है, यानी कि charge क्यू का मैग्नीट्यूड बी से ज़्यादा होना चाहिए। ये प्लस है ये माइनस है। गिनने में आप देख सकते हो यहाँ पे छः और यहाँ पे सात, तेरह निकल रही हैं, जबकि यहाँ पर छः और अगर हम बोलें चार दस ही यहाँ पर है। इसका मतलब जरा ऑप्शन देखें, पहला दिख रहा सही है नो डाउट, फिर भी देखें नेगेटिव गलत, बोथ आर गलत, बोथ आर गलत, फर्स्ट आंसर। मैपिंग सिंपल सी चीज। A point charge particle having mass 25 gram, ग्राम है ध्यान रखना, मिली कुलाम है और ध्यान रखना, सस्पेंड बाय इलेक्ट, ठीक है, इंसुलेटिंग शोन इन फिगर आ गया। जैसे इसको हम करेंगे दिख जाएगा आपको, ये कोई थीटा है, ये भी theta, tension T, repulsion force, या कह दो positive elect-, charge electric field direction of force Q E, ये टेंशन का कंपोनेंट कॉस, इधर एम जी, सदा बार आपको ध्यान आ रहा है, ऐसा कई बार आपने किया होगा। तो T sine theta Q E को और T cos theta M G को, एंगल दे दिया 45, इसका मतलब टेन थीटा 1 है, यहाँ पे टेन थीटा मुझे दिख रहा है Q E upon M G, अब केवल सॉल्व करना है, थीटा 45 इसका मतलब Q is equal to M G. क्या निकालना, ई का मान कर लो calculation, Q E is equal to M G E is equal to, अब रखो वैल्यू, जब भी आपको जिसको सॉल्व करना जब तक वो लेफ्ट हैंड साइड पे नहीं जाए आप वैल्यू मत रखो फालतू में, वरना कैलकुलेशन ऐसी दिखेगी। एम कितना है 25 ग्राम माइनस थ्री करिए किलोग्राम के लिए, जी कितना 10 मान लीजिए, और क्यू कितना 1 मिली कूलाम, इसका मतलब 10 की पावर माइनस थ्री, इससे कैंसिल, 25 इंटू टेन की पावर 2.5 करें तो 2.5 इंटू टेन की पावर 2 न्यूटन पर कूलाम, क्योंकि देख रहा 2.5 बना रखा है, इसका मतलब हमारा ये आंसर हो गया। सीधा क्वेश्चन स्टैंडर्ड, बस ध्यान से करनी calculation. Next, the figure shows charge Q place inside a cavity in uncharged conductor. Now फिर वही आगे ना बात, मस्ती से मुस्कुराइए जो समझाई थी। यहाँ बाहर कुछ भी charge हो, कुछ भी इलेक्ट्रिक फील्ड हो, इसका असर यहाँ पे नहीं पड़ेगा। यहाँ बाहर कुछ भी करता रहूँ मैं लगातार, इस पर असर नहीं पड़ेगा। क्या बोला इसने? If an external electric field switch on, यहाँ कोई इलेक्ट्रिक फील्ड दे दिया जाए सपोज कुछ भी, इसका असर यहाँ पर नहीं पड़ेगा। जो भी डिस्ट्रीब्यूशन होगा, रीडिस्ट्रीब्यूशन होगा, charge का पुनः वितरण होगा, यहाँ पर होगा। इस तरह से होगा कि इस इलेक्ट्रिक फील्ड और इसके कारण यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड कुल मिला के अंदर क्या हो जाए मेटल में जीरो, यहाँ पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो charge का जो भी होगा यहाँ पर रीडिस्ट्रीब्यूशन वो आउटर सरफेस पर होगा। और इस तरह से होगा कि इस इलेक्ट्रिक फील्ड और ये charge यहाँ पे हुआ पुनः वितरित, पुनः हुआ रीडिस्ट्रीब्यूटेड, उनका नेट यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाए जीरो। तो लिखा only induced charge on the outer surface distribute, okay, only induced charge गलत, अंदर होगा ही नहीं। Both induced charge on inner गलत, force on charge Q place inside the cavity, जब आपको मालूम है कि यहाँ कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो यहाँ पे फोर्स पे फर्क नहीं पड़ेगा। इसका मतलब बड़ा सीधा क्वेश्चन फॉर्म में पूछा है। वन, अपने पास तो मसाला ऐसा था कि अपन कोई सा भी क्वेश्चन कर सकते हैं। वापस रिकॉल कर लेना, यहाँ मैं कुछ भी करता रहूँ यहाँ फर्क नहीं पड़ेगा, बाहर कुछ भी करता रहूँ इनर फर्क नहीं पड़ेगा, इनर कुछ भी करता रहूँ बाहर फर्क नहीं पड़ेगा, बाहर कुछ भी करूंगा तो आउटर सरफेस पे होगा charge का वापस से रीडिस्ट्रीब्यूशन, इस तरह से कि इसका और इसका मिलकर अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाए जीरो। अगर यहां कुछ भी चेंज करता हूं तो इनर सरफेस पे, ओनली इनर सरफेस पे, जहां मैंने किया वहीं पर इनर सरफेस पर charge का होगा रीडिस्ट्रीब्यूशन, और उसके बाद <clears throat> कुल मिला के उन दोनों का नेट इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पे क्या होना चाहिए जीरो। ये हिंदी पे आ गया था, तो एक अच्छा थियोरेटिकल क्वेश्चन इंपॉर्टेंट। और वैसे ही जहां कैविटी हमने बनाई इसलिए बनाई है, ये इलेक्ट्रोस्टैटिक शील्डिंग का काम कर रहा है, बाहर वाला अंदर से, अंदर वाला बाहर से, टोटल सेपरेट है, आइसोलेट है। नेक्स्ट, Two identical charges suspended by string of equal lengths. The string make an angle 37 with each other. Okay. When suspended liquid of density, oh हो हो हो, सदाबहार क्वेश्चन बच्चों क्लास में सर ने कराया होगा। एंगल रिमेन सेम। अरे जो एयर मीडियम में था वही किसी लिक्विड मीडियम में हो जाए तो फिर वहां पे तीन बात रह जाती है। पूछा जाएगा डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट और दी होंगी दो डेंसिटी, क्या चीज, एक तो मटेरियल की और एक लिक्विड मीडियम की। और शायद आपको ध्यान आ रहा होगा डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट अगर पूछा जाए तो उसमें आ जाएगा हमेशा डेंसिटी नो डाउट मटेरियल की ज़्यादा होगी लिक्विड से, rho M upon rho liquid रख दीजिए। डेटा इससे सिंपल दे रखा है, 37 का मतलब नहीं तो एंगल दिखाना था कोई सा भी, सेम करना ही था इनको। ऊपर हो गई आपके पास 1.4, नीचे 1.4 माइनस पॉइंट सेवन, इसका तो कुल मिला के 1.4 अपॉन पॉइंट सेवन यानी कि 2, स्कोर 2 पॉजिटिव। आगे बढ़ो। Two charges 5q minus 2q are situated at the point 3a minus 5a. Positive side 3a 0, negative side minus 5a 0. Respectively 3a पे रखा है 5q और माइनस फाइव ए पे, ठीक है, माइनस दिख रहा है तो minus two Q. The electric flux through a sphere of radius four A, four A का मतलब थ्री वाला जीरो तो अंदर आ जाएगा, यानी ये charge जो फाइव क्यू अंदर आ जाएगा, लेकिन माइनस फाइव ए जीरो का charge बाहर हो जाएगा। तो एनक्लोज charge केवल क्या कहलाएगा, स्फीयर जिसकी रेडियस फोर है फाइव क्यू, इसका फ्लक्स सीधे क्या हो जाएगा five Q upon epsilon zero. आप इसको डायग्राम बना के भी करना चाहो तो ऐसे कर दो, पहले अपना ये खींच लो स्फीयर, ये पॉजिटिव एक्सिस, ये नेगेटिव एक्सिस, ये सेंटर, ये थ्री ए जीरो, केवल समझने के लिए, और ये माइनस फाइव ए जीरो। अब यहाँ पे जो charge है वो तो फाइव क्यू है प्लस, और यहाँ पे माइनस टू क्यू, और ये स्फीयर आपकी बन गई फोर ए रेडियस की स्फेरिकल सरफेस। तो केवल अपन ने समझने के लिए बनाया, बाकी अपन ओरल कर सकते थे। तो देख सकते हो इसमें charge केवल एनक्लोज कितना है फाइव क्यू, तो बस enclose charge upon epsilon zero, ये स्फेरिकल सरफेस का क्या हो जाएगा, फ्लक्स हो जाएगा। तो यहाँ अपन बच्चों आज का खेल 10 का दम विराम देते हैं और अभी बात करते हैं, स्वास्थ्य बहुत इंपॉर्टेंट है और स्वास्थ्य का सबसे खराब होने का कारण जो है बच्चों का आजकल या युवाओं का, उसका कारण उनकी एक तो फूड हैबिट्स अच्छी नहीं है और एक लाइफस्टाइल भी सही नहीं है। तो दोनों का अब एग्ज़ाम के हिसाब से यहाँ खेल दिमाग का है, इसको प्रॉपर टाइम से प्रॉपर रेस्ट भी मिलना चाहिए, प्रॉपर डोज भी मिलनी चाहिए और जो इसके लिए हेल्दी डोज वो मिलनी चाहिए। जैसे यहाँ आज हम कमिटमेंट करें कि आगे हमारा जो सफ़र चल रहा है 5 मई तक, तब तक आज से हम सबसे पहले अपनी फूड हैबिट्स अच्छी करेंगे। जो भी हमें जंक फूड खाना है, फास्ट फूड खाना है, जो भी खाना है, पिज़्ज़ा खाना है, बर्गर खाना है, जो भी खाना है, ये सब कॉलेज जाके खा लेना। अब इसको अवॉइड करो और अपना रूटीन भी नेचर साइकिल के अकॉर्डिंग करो, तो आपका लाइफस्टाइल भी सही होना चाहिए और फूड हैबिट्स भी अपना जो इंडियन कल्चर है, भारतीय संस्कृति, उसके अनुसार होना चाहिए। ओके, और बस जब स्वस्थ आपका शरीर रहेगा, शारीरिक भी और मानसिक भी, तो फिर आप आराम से इस पढ़ाई की पारी को जितना चाहो मस्ती से आगे खेल सकते हो और जो चाहो इसको प्रोड्यूस कर सकते हो। All the best.